अपना घर एक छोटी सी पाटशाला कैसे होता है उसको दर्साते हुए प्रस्तुत है संत स्रीयासारामजी गुरुकुल के रिसी कुमारो द्वारा एक छोटी सी नाटी का जैसी करनी वैसी भरनी बेटा सुरेश मेरा चस्मा देखा क्या सुबो सुबो शुरू होगे पापा कब छुटकारा मिलेगा इनसे पता नहीं बेटा मेरे को चस्मा कहीं नहीं मिल रहा है तू ही ढूंड के दे दे न क्यों सुबो सुबो परिशान करते हो पापा आप खुद ही धूंड लो न मेरा चस्मा यहीं तो रखा था कहा गया दिखनी रहा है चस्मा कहा गया होगा पेटा पापा आपने नाख में दम करके रखा है क्यों परिशान करते रहते हो अपना चस्मा कुछ संबाल के नहीं रख सकते रोहन की मम्मी पापा का चस्मा धूंड के देना तो पापा जी का रोज का रामायन है एक दिम का थोड़ी ना है तुम ही डूंड कर दो मैं बोजन बना रहे हूँ मेरे पास टाइम नहीं है और हाँ, जल्दी ढून कर दो, नहीं तो सामान इधर उधर कर देंगे मेरा काम और भी बढ़ा देंगे हे भगवान, तुम ही कुछ करो इनका अपना जस्मा इधर उधर रखकर सब को परिशान करते रहते हो आवा पापा, ये सामने तो रखा है जस्मा तुम सज्मुच अंध्य हो गए हो, ये लो पापा, पापा, ये गणित मुझे नहीं आ रहा है आप कर दो ना पापा बेटा, तु खुद ही कर ले, तु खुद करेगा तो ही सीखेगा है ना, चल तू प्रयास कर चल हाँ पापा हाँ, पापा जॉब निल गया, जॉब निल गया, जॉब निल गया संभल कर तु ये लगी तु नहीं न बेटा नहीं पापा, मुझे नहीं लगी, मैं ठीक हूँ और कैसे हो यार, सब खेरियत तो है ना, हाँ यार, कट रही है जिन्दगी जैसे तैसे, जैसे तैसे मतलब? पापा, आप खासना बंद करोगे प्लीज क्या बताओ यार, ओफिस में बॉस का टेंशन और घर में ये पापा ने परिशान करके रखा है, दिन भर बस खासते रहते हैं, इनकी छोटी सी छोटी चीजों का खयाल हमें रखना पड़ता है अरे, लेकिन तुने अभी तक इस मुसीवत को घर पे पाल तर क्यों रखा है, मतलब? अरे, मतलब साफ साफ है यार, मैंने तो अपनी मुसीवत, मतलब अपने माता पिता को कभ से घर से बाहा निकाल दिया, घर के बाहर मतलब? घर के बाहर मतलब व्रद्धाश्रम में अंकल अंकल, व्रद्धाश्रम मतलब क्या होता है? पेड़ा रोहन, व्रद्धाश्रम मतलब जहां बुड़े लोगों को रखते हैं, जैसे कि तेरे दादा जी, तेरे पापा, तेरे दादा जी से परिशान है, उन्हें वहाँ व्रद्धाश्रम में छोड़ कर आएंगे, मै मैंने भी अपने ममिल पापा को वहीं रखा है, सही बात बताई यार तुने, ये बात मेरे दिमाग में क्यों नहीं आई यार पहले, मैं भी अब ऐसा ही करता हूँ, पिताजी को रुद्धाश्रम छोड़ के आता हूँ, परिशान करके रखा ही नहीं, अच्छा तो ठीक है यार चलता हूँ, क्योंकि ओपिस भी जाना है, ठीक है यार, बाई, मिलते हैं, ओ जी सुनते हो, टीफिन तयार है, और हाँ, आप ओफिस के लिए तयार हो जाओ, बेटा रोहार, स्कुल का टाइम हो गया है, तू भी तयार हो जाओ, अपना टीफिन भी ले लेना, रोहन की मम्मी, मेरा चस्मा कहा है, जरा धूंड के तो देना है, अरे वही कही होगा, देख लो, बेटा रोहन, पापा का चस्मा धूंके दो, पापा, आपका रोज का ड्रामा है ये, लगता है आप सच्मुझ अंधे हो गए, ये सामने ही तो रखा है चस्मा, पता नहीं पापा, आपसे कब छुटकारा मिलेगा, आप जल्डी जल्डी बुड़े हो जाओ, मैं भी आपको वृद्धास्रम में छोड़ क्या हूँगा, रोहन, ये क्या तरीका हुआ बड़ों से बात करने का, क्या तुम स्कूल में यही सब सेखते हो? स्कूल में नहीं पापा, मैं तो आपसे ही सिखा हूँगा, पापा, मेरे जरा से गिरने पर आपको कितनी टेंशन हो गई, ये टेंशन मतलब आपका प्यार ही है ना पापा, तो बच्पन में आपके पापा भी आपको ऐसे ही प्यार करते होंगे ना? बेटा रोहन, माता पिता के साथ ऐसा वैवार बिल्कुल नहीं करना चाहिए, माता पिता तो तर्थी के भगवान होते हैं, भगवान, उनका हमें आदर करना चाहिए दाड़ा जी, आप भी तो मेरे पापा के पापा हों, फिर भी वो आपका आदर क्यों नहीं करते हैं? पापा पापा मेरे पेंडे सेंगर्थियो मैं आपको रुद्धा श्रब नहीं भेजूंगा पिता जी आपके बच्चे जो देखते हैं जो सुनते हैं वही सीखते हैं हर बच्चे की पहली शिक्षा घर से शुरू होती है आपका घर आपका परिवार आपकी बच्चों का पहला स्कूल होता है और माता पिता पहले शिक्षिक होते हैं झाल